शिपुरी पुलिस के द्वारा अंधिक अतलका परदा फाश आरुपी गिरफतार धाना कोतवाली को 24 अगस को सुचना मिली कि एक व्यक्ति को राट और महला में उसके घर में चाकों से मार कर घाल कर दिया है जहां से उसे जला अस्पतार ले जाये गया जहाँ पर उसकी मौत की सुचना है सुचना से अग्यात आरुपी के वरुद धाना कोतवाली में अपराद कायम कर विवेचना में लिया गया पुलिस अदिक्षक शिपुरी राजेश सिंग चंदेल के द्वारा शायर के मद्ध हुई है सत्या को गंभीरता से लेकर ततकाल घटनासल पहुँच कर अग्यात आरुपी की पतारस्ती और गिरफतारी के निर्देश अथरिक्त पुलिस अदिक्षक शिपुरी प्रवीन भुरिया और एस्डियों की शिपुरी आजे भार्गव के मार्ग दर्शन में एक पुलिस टीम का गठन किया गया मौके पर फेसल यूनिट प्रभारी डॉक्टर एच एस बरहादिया के द्वारा घटनासल का निर्देश अगया और मौके पर साक्ष एक घटना करने के निर्देश दिये गठेट पुलिस टीम के द्वारा शेर के सीसी टीवी कैमरे चेक किये गए विवेचना के दोरान म्रतक के संपर्क बालों से पूस्ताच की गए इनमें से एक वेक्ती जो म्रतक का परिचत है उसके हाथ में ताजा चोट के जखम होने से उस पर संदेव होने पर हिरासत मिलेकर हेंकमत अमली से पूस्ताच करने पर बताया कि आरुपी के द्वारा पैसे लेकर म्रतक क चाकू मार कर हत्या करने की बाद सुईकार की गई और बताया गया कि पूर्व में उसका आरूपी से रुपे के लेंदेन पूले का विवाद हुआ था तब से आरूपी म्रतक से बदला लेनी की साजिश रखा हुआ था जसके बाद आरूपी ने म्रतक की निर्ममता पूर्वा खत्या कर दी आज पूलोस ने उसे गरफ्तार किया उसकी निशान देगी पर रक्तर अंज़त कपड़े और आरूपी का मोबाइल भी जब्त किया गया मैं आर रहा है ने जो तो देगी खालाई कर दूपार्वा रहा है कि अधिया ऊड़नी का फ्रे साय की निश्मार पंवार रहा है कि आज वर जब्त्या को सबंदाओ पूलोस धीश्मारी है खत्या का ज़ता है जालाते है कि आंफे यहा है, आज प्मीवानी को देख्तार में जबने अच्छी तीम भूला की बना कि आस्वार कुछा सच्छी कराया था उसमिन को आरूपी पकड़ने में सबन्साहिए आजो कि एका जो ने पताया है जो इसी समाज के आजा जाना फिर्दा के जाज़ा है जाजी पंदा जाग उपे इसमें बितक को दिये दिए जो इसमें पाफिसरी का दाजना है